नोरी आथ तुमारे नोरी आथ तुमारे नोरी आथ तुमारे सबसे बड़ा उनिया का सरोवर है उससे नहीं बतायता हूं आपने देखा हूगा गोल्डेन नैंपल वगार में देखा हूगा परिक्रमा देखी होगे पर आज जाएंगे और आपको दिखाएंगे यूनिक चीज है वह और गुर्द्वारा साइब बहुत एक तम गोल्डेन बैसे थे और यहां आपको मैं इस चीज दिखाता हूं यहार इतनी जादा आज अजका हूआ जाल रही है तो उन्हाएं आई यह को दिखाता हूं तो गाइज अभी हम क्रोस करें करतारों करतार बांस झाल्प के बाद ईसका नाम है ब्यास के आगे से हमें कुछ शौ blinking पता है ह्सोट कुछ हिarna धेखा है तो उसको हम यूज करेंगे और जल्दी जल्दी पहुंचेंगे अगर अगर हम इसके जाते हैं तो हम जो सबसे थोड़ा लंबा रासा पर जाता है तो मैं निचाता है यहां लंबे रासे को यूज के आजा है शॉटकट अगर हमें अच्छा लगिया तो मैं आपको भी रिकमेंड करूँगा कि आप शॉटकट यूज करें इस आपने देखा होगा दिली कट्रा एक्सप्रेस बन रहा है तो यह वाला देखो यहां से एक्सप्रेस वे के तैयारी स्टार्ट हो चुकी है यह इसखो जी इधर से हाइवे बन रहा है और आगे आप देख सकते हैं धूल मिटी कितनी ज्यादा है तो गाइस अभी हम पहुं अगर बात करो टॉल प्लागा कौन सा बंद है वो है अम्रिसर वाला ब्यास टू अम्रिसर वाला इस पे हमें मतब कटवाना पड़ेगा टॉल हमारा पास्टैक लगा हुआ है तो अट्माइटली कट हो जाएगा गाइस पहुत ही लाजबा व्यू लगता है दोनों तरफ पीड और मतलब की बीच से हाइवे निकला हुआ है मतलब कहीं अबराट का मुझे यह हाइवे लगता है सुकाइज अभी हम लोग क्रॉस कर रहे हैं प्यास रिवर एगाइस ट्रेन आ गई है यह तो जी यह स्टाप दी एक्स्प्रेस है जो दुपहर के टाइम पर जो अम्रिसर ज तो यह बना गेट जब आ गया तो मतब समझ लो कि आप तरन तारन साही पहुंच गए हूँ और यह उना रास्ता गुरद्वारा साइब के तरफ जाता है अगर आप यहां पर उतरते हो यहां से ओटन सुगारा मिल जाएंगे यह लगे हुए हैं और आप यहां से आटो यह बन रही है और यह सारा पार्किंग का एंरिया है तो इतना क्राउड नहीं है तो अभी थलते हैं जूते बगएर हमने नहीं होता है क्योंकि रोड़ थोड़ा सा टूटा पूटा था ता हम आगे में एंट्री की तरफ यह देखो जी गुर्दवारे साहिब का यह गेट आपको नजर आ रहा है और यह वाली थोड़ी सी मतब ट गिन्हें देखो यहां पे शराय वागएर है और यह मेन एंट्री है अभिटे वाइनगे के हाल वस्ट करेंगे और उसके बाद हम केसे गुर्दवारे की तरह क्याए यह पींच कि अपणे जूते वागएर उतार सकते हैं और उसके यहांufenत तैर दोके आँए यह तरफ चुछ बढ़ा तो में तो गांग तो गईज यह को गुद्वारा साहिब प्लच पाप बहुती अल्टिमेट बहुती मजेतार बहुती बड़ा स्वर साहिब और यह को जीकुद्वारा साहिब होग ये देख सकते हो दोस्तों ब्रहां स्भॉष ब्रुर्ष कितना बड़ा उसके जासे गॉंबदा तों उसक्णा गुंबद है और यह सिंगल गॉंबद है यह ऑर गॉल्ड गॉंबदाई वागे अधिया और यह स्रोबर देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही बड़ा में यह कैमरे में भी काप्चर नहीं कर पा रहे हैं इतना बड़ा है चलो हर्श को भी एक बार हम दिखाते हैं ले जाके नीचे चलो जी अखे मुहाथ होश करवाथे यसे पंच इसनानी किया जाते हैं हाथ तो हाथ हाथ तो हाथ तो हाथ, होड़िय यह तो हाथ। हाथ तो हाथ हाथ। मारे गुर्द्रेसाहिब आरे आ के बहुत ही खूब्सूरत मुझे बहुत ही आच्छा सा पील हो रहा जो सुकून यहां पर किया कर आता है मेरे addiction से कहीं पर आके नहीं आतार हो जो इस तरह तरह कि असना होते हैं ऐसे परमात्मा को रब को याद कर सकते हैंандमे उन से मेल कर सकते अच्छी जगा आपको कहीं पिवनि मिल सकती है तो यह वान अफ़ बैट चुप फीलिग है तो दोस्कों आप घर बैठे नहीं फिल कर सकते हो यहां पर आकर रभ के दुआर पर आप यह फिल कर सकते हो बहुत प्यारा सा है प्यार साहस बहुत अच्छा महसूस हो रहा है इस र सरगय होगे तो आपने देखा होगा दोस्तों कि सेम गुंबत उसी तरह का यह और इस तरह के कॉनल पर पानी पेने की भी जगा होती है बहुत ही प्यारा सा व्यू अगर मैं आपको बताओं इस मिनार के बार में कुछ लिख रखा है दिस मिनारेट वास बिल्ट बाइक कनव देख सकते हुँ दर्बार साहीव बहुत ही नेर आ गया है और वही प्यारा सा हसास अबको फील होगा जो गुर्दवारे साहीब जाके ग्रंच साहीब के सामने मथा टेक के होता है बापनी दरबार के साथ महुचके इता प्यारा सा यहां का वाता वरान है आधा दोस्तों किया नीए सकता तो यह दो जोड़िन की परत होई पड़ी है त्यारा तरफ और उपर देखो गुंबत कितना प्यारा लग रहा है और एक अलग सा एसास है यहां पर भाई साम कितना खुले-खुली सी जगा है और कितना प्यारा सा यहां का एसास है और कितना अच्छा लग रहा है यार बाबा जी के पास आके में अमन कर रहा है बाबा जी से प्रात्ना करना कि इस दुनिया में इतनी भी दुख ह तकलीफ है लोगों को सब की दुख तकलीफ हर ले कोई दुखी ना रहे किसी को तकलीफ हर रहे with guys आप यहाँ से देख करवा सकते हो गुरतौरे सख़ों के लिए देख जो ठीब थे पशाहत करावाना आप अपने तरफ से आप करवा सकते हो ये वो जगा है विर्दुआरे इस अपर पर प्रूंदेशे पर देखते हैं तो बेजाए दूरे तिरे जोरे जोरे तिरे तूरे जोरे तिरे नाव गदाब लाली है सचे रता है सचे कि जावा जीके समझे दोटिवाइब कैंटे नाव मिठी बच्छा है जबच्छा है कर दो आटें है कि यहां पे आपको दर्शन करवाने वाला नं प्रण और के तो आप देख सकते हो यहां पर आप आप मृत पाण कर सकते हो जैब बोद्वारे के बाक साइड पर जा ते ओर मंदर साहिं ये देखो आप देख सकते हो कितना प्यादा सा यहांपे है इस आपको मैं फैच दिखाता हूं भआ साब कितने ही प्यारी है यार यह देखो जी वाइट एंड और वाइट का मिक्षेश जो है और उससे देखो किश्व करना तीन चाहर है बहुत ही लाजवाव है तो गाइस हम करें परिक्रमा और जैसे घरमंदर साहिब जाते हैं तो परिक्रमा करने बहुत जोरी होती है तो किसी भी गुर्द्वारे में जा साथ हे निए थे सब्सक्त अब देख सकते हो है था कि आ है दो फो कि आपकी पहुत ही प्यारी सी तस्वीर दिखाना चाहता हूं कि फूरी में सब्सक्ताइब को इसमें चुर्द आप निय् Columbus इंश दिल से बताना यह एकता और मानफता की तस्वीर थी इसे कहते हैं इसे कहते हैं सारे धन एक खुदा एक रब सिर्फ एक है सब उपर वाला अब उस मुस्लिम को क्या पढ़ी थी कि वो यहां पर गुर्दवारे पे आकर नमाज दा कर रहा है बर उसके लिए भगवान अल्ला तो इसलिए वो यहाँ पर अपनी नमाज अदा कर रहा था, तो यही चीज़ है जो दरसाती है कि एक ही खुदा है सबका, एक ही भगवान है, तो जो हम लड़ते हैं, तो हम उस उपर वाले के बनाय हुए, उस पर संदेह करते हैं, कि रब ने तो एक बना दिया, एक जैसा सब को बना दिया, तो हम धन से उसे बांटते हैं, अलग करते हैं, रंग भेट से एक दूसरे को डिफरेंशियेट करते हैं, यह चीज़ों से हमें उपर उठना चाहिए, और इन जैसे तस्वीरों से सीखना चाहिए, कि एक मुसलिम बन देता हूं, यह दुनिया का, यह दुनिया का सबसे बड़ा सरोवर है, तो यह तरंतानन साहिब का सरोवर, सबसे बड़ा है, आइधिक उसके बात का सरोवर, दूसरे इस नंबर का गोल्डन एंपल, तो गाइज, हम सबने अभी मत्धा ठेका तरंतानन साहिब जी का, और होप करता हूँ कि आप सबने मत्धा ठेका होगा, और मन की मनकामना भी मांगी होगी, तो बापरी जिरूर आप सबकी मनकामना भी पूरी करेंगे, तो यह था आज का व्लॉग, अगर पसंद आए है तो लाइक करना, शेयर करना, सबस्काइब करना, कमेंट्स करके अपनी राय जुरूर बताना, और बताना कि और कौन सी जगाया है पंजाब में जो आप दीखना चाहते हो, तो मिलते हैं नए व्लॉग के साथ बाइटे के सबक है, शश्यकाल तोस्तों